नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। मुग़ल वंश में जो सबसे पहले शासक आते हैं बाबर, इनके बारे में हम पढ़ते हैं। मुग़ल वंश के बारे में हम पूरी जानकारी आपको देंगे जो आपकी परीक्षा के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। परीक्षा आपकी आने वाली है तो परीक्षा के ही हिसाब से हम चलेंगे, परीक्षा को टारगेट करके ही चलेंगे। तो मुग़ल वंश का संस्थापक बाबर था, आप सभी जानते हैं। बाबर ने दिल्ली सल्तनत के आखिरी शासक इब्राहिम लोदी को हराने के बाद, इब्राहिम लोदी को हराया ही नहीं, इब्राहिम लोदी को रणभूमि में मार भी दिया था और एक नए वंश की शुरुआत की जाती है बाबर के द्वारा, जिसे मुग़ल वंश के नाम से आप जानते हैं। इसी के बारे में पढ़ना है। और इब्राहिम लोदी वो एकमात्र दिल्ली सल्तनत का शासक हुआ जो रणभूमि में मारा गया। इससे पहले जितने भी सुल्तान हुए हैं दिल्ली सल्तनत के ना, वो कोई ऐसा नहीं था जो रणभूमि में मारा गया हो। इब्राहिम लोदी एकमात्र है। तो सबसे पहले चलते हैं बाबर का जन्म। बाबर का जन्म बच्चों 14 फरवरी चौदह सौ तिरासी। तो अपने आप में 14 फरवरी वैलेंटाइन डे का दिन है, इसी दिन इसका जन्मदिन हुआ है। आप आसानी से याद कर सकते हैं, चौदह सौ तिरासी ईस्वी में जन्म हुआ था। इसके पिता और माता का नाम याद रख लीजिए, उमर शेख मिर्जा। इसके जो पिता की ओर से जो दादा परदादा थे वो सभी मिर्जा की उपाधि ग्रहण करते थे, मिर्जा की उपाधि ग्रहण करते थे। और पिता का नाम था उमर शेख मिर्जा, ये तैमूर खां के वंशज थे। तो बाबर हम कह सकते हैं ना, बाबर तैमूर खां का वंशज था अपने पिता की ओर से, जबकि माता का नाम था कुतलुग निगार खां, और कुतलुग निगार खां मंगोल की वंशज थी, मतलब जो चंगेज खां का नाम आपने सुना है ना, उसकी वंशज थी। तो आप देख सकते हैं कि बाबर की रगों में पिता की ओर से तो तैमूर खां का खून बह रहा है और माता की ओर से चंगेज खां का खून बह रहा है, और दोनों ने भारत पर तबाही मचा दी थी, चंगेज खां और तैमूर खां ने। तैमूर खां ने तो अभी हाल ही में किया था, तेरह सौ अट्ठानवे ईस्वी में दिल्ली पर आक्रमण किया था। दिल्ली सल्तनत जब आपको पढ़ाया था सब समझाया था। तो तैमूर खां और मंगोल शासक चंगेज खां का ये वंशज था, लेकिन अपने आप को ये प्राउड महसूस करता था चंगेज खां का वंशज मानने में, ये ज़्यादा प्राउड फील करता था, इसीलिए इसको मंगोल, इसको, इसको मुग़ल वंश का संस्थापक माना गया है। इसका जन्म कहाँ हुआ था? उज्बेकिस्तान में जगह पड़ती है बच्चों, फरगना। ये आज जो जगह है ना उज्बेकिस्तान में पड़ती है फरगना, वहाँ पर इसका जन्म हुआ था। अब चौदह सौ तिरासी ईस्वी में इसका जो जन्म हुआ था, लेकिन मात्र बारह वर्ष की आयु का था तो इसके पिता की मृत्यु हो जाती है चौदह सौ चौरानवे ईस्वी में, और ये बारह वर्ष की आयु पर गद्दी पर बैठ गया था। अब फरगना इसके हाथों में आ गया, इसका जो शासक बन गया, लेकिन इसके मामा चाचा जो थे इसके पीछे पड़े हुए थे, फरगना को छीनना चाहते थे, षड्यंत्र रच रहे थे, लेकिन इसने उनको सफल नहीं होने दिया।
और छोटी सी उम्र में महत्वाकांक्षी बहुत था। इसका ये मेन टारगेट था ये समरकंद, बगल में समरकंद है साढ़े पाँच सौ किलोमीटर के आसपास। इसको ये अपने अधिकार में लेना चाहता था। इसको अधिकार में लेने का कारण ये था, समरकंद पर इसके जो वंशज थे जैसे तैमूर खां, चंगेज खां, उन्होंने इसको अपनी राजधानी बनाया था। तो इसकी भी महत्वाकांक्षा ये थी कि समरकंद को जीतकर मैं अपने साम्राज्य की राजधानी बनाऊंगा और जो स्टेटस है मेरा वो मेरे वंशजों जैसा हो जाएगा, तैमूर खां और चंगेज खां, इनकी तरह मेरा भी स्टेटस बन जाएगा। ये इसकी सोच थी, इसलिए समरकंद पर अधिकार करना चाहता था। गद्दी पर बैठते ही इसने टारगेट करना शुरू कर दिया समरकंद को, लेकिन सफल नहीं हो पाया पहले प्रयास में। दूसरे प्रयास में सफल हो गया। दूसरे प्रयास में सफल हो गया जब चौदह सौ संतानवे ईस्वी का टाइम पीरियड था। इसने समरकंद पर हमला किया और समरकंद पर अधिकार कर लिया। लेकिन आपको पता है मात्र सौ दिन ही हुए थे समरकंद पर अधिकार किए हुए, उधर फरगना में विद्रोह हो गया। तो इसने सोचा कि भैया फरगना तो मेरी मूल भूमि है, फरगना को बचाने के लिए जब ये फरगना की ओर गया तो इसके हाथों से समरकंद भी चला गया और फरगना जो है पहले ही चला गया था। तो इसने समरकंद के चक्कर में फरगना और समरकंद दोनों ही अपने हाथों से खो दिया। इसने अपनी बायोग्राफी में लिखी हुई है, बाबरनामा इसकी बायोग्राफी है, बाबरनामा या तुजुके बाबरी, अभी आगे बताऊंगा मैं, तुजुके बाबरी, तुजुके बाबरी इसने खुद लिखी हुई है, तुर्की भाषा में लिखी हुई है बाबरनामा और तुजुके बाबरी। इसने उसमें लिखा हुआ है कि मैंने समरकंद के चक्कर में फरगना और समरकंद दोनों खो दिया। उसके बाद इसने घुमक्कड़ों वाला जो जीवन अपना व्यतीत किया। यहाँ पे ताजिकिस्तान में एक पहाड़ी है, खोजंद पहाड़ी, उस पहाड़ी पर इसने अपना समय बिताया और अपने आप को तैयार किया और दोबारा से इसने समरकंद और फरगना पर अधिकार करने को सोचा। ये मामला चलता रहा, कभी ये इस पर अधिकार करता फरगना और समरकंद पर, कभी इसे छीन लिया जाता, तो मतलब कुल मिला जुला के सक्सेस नहीं इसको मिल पा रही थी। ठीक है, टेम्परेरी जीत मिलती थी। जैसे कुछ एग्जांपल मैं आपको बता दूं, चौदह सौ निन्यानवे ईस्वी में, चौदह सौ निन्यानवे ईस्वी में इसने फिर से फरगना पर अधिकार कर लिया, लेकिन कुछ ही महीनों बाद दोबारा से इसको फरगना से हाथों निकल गया। उसके बाद 1501 ईस्वी में इसने समरकंद पर अधिकार कर लिया, लेकिन आठ महीने के बाद इससे बुरी तरह इसको हराया गया समरकंद में। इस युद्ध को सर ए पूल का युद्ध कहा जाता है। इस युद्ध में उज्बेकिस्तान के शासक शैबानी खां ने जो है बाबर को बहुत बुरी तरीके से हराया और हमेशा हमेशा के लिए ये जो मध्य एशिया वाला भाग है यहाँ से भगा दिया। इस युद्ध में शैबानी खां ने इतनी बुरी तरीके से हराया था कि इसको ये छोड़कर, मध्य एशिया छोड़कर भागना पड़ा और अफ़गानिस्तान में शरण लेनी पड़ी। और अफ़गानिस्तान में स्ट्रगल करने के बाद इसने अफ़गानिस्तान में जो आप जगह पड़ती है काबुल, वहाँ पर अधिकार कर लिया। ठीक है, ये सर ए पूल का आप याद रखेंगे, सर ए पूल का जो नाम है याद रखेंगे। और सर ए पूल के युद्ध में शैबानी खां ने तुलगमा युद्ध पद्धति का इस्तेमाल किया था। तुलगमा तुलगमा युद्ध प्रणाली का इस्तेमाल किया था, जिसको कॉपी कर लिया गया बाबर के द्वारा और इसको आगे चलकर जो पानीपत का पहला युद्ध होता है ना, उसमें यूज़ किया जाता है। तो इतनी बार हार गया था बाबर, इतनी बार हार हो गई थी उसकी कि उसको इतना एक्सपीरियंस हो गया था कि उसने पूरा एक्सपीरियंस इंडिया में झोंक दिया और इंडिया में उसको सक्सेस मिलने लग गई। ठीक, अब 1504 ईस्वी में काबुल पर इसने विजय हासिल कर ली। अब यहाँ पर इसने पादशाह की उपाधि ग्रहण की, जो बादशाह आगे चलकर कहलाई। तो मिर्जा की जगह इसने पादशाह की उपाधि ग्रहण की। इसके पिता, इसके दादा, इसके जो पिता के वंशज थे, उन्होंने मिर्जा की उपाधि ग्रहण की थी, लेकिन उसके विपरीत इसने पादशाह की जो पदवी है वो ग्रहण की। अब 1504 ईस्वी में काबुल पर अधिकार करने के बाद अपने आप को मजबूत करना शुरू कर दिया। इसने सोचा दोबारा से समरकंद पर अटैक किया जाए तो उसको ईरान के एक शासक थे इस्माइल, उनका साथ मिल गया और इसके साथ की बदौलत इसने 1511 में समरकंद पर अधिकार कर लिया। लेकिन आपको मालूम है ये अधिकार कुछ दिनों तक रहा। दोबारा से इसको उज्बेकिस्तान के एक शासक इस समय आ चुके थे उबैदुल्ला, इन्होंने बाबर को फिर से भगा दिया। तो बाबर ने इतनी बार शिकस्त पा ली थी समरकंद और आप फरगना को लेकर, इसने दिल से ही निकाल दिया। जैसे वो होता ना कि अंगूर खट्टे हैं, वही इसने कह दिया कि समरकंद पर अब अधिकार ही नहीं करना है भैया। अब समरकंद पर लगातार इसने तीसरी बार असफलता हासिल की, तो इसने पूरा ध्यान अब बोला मैं इधर जाऊंगा ही नहीं, अब मैं अपने दक्षिण और पूर्वी जो हिस्सा है, जो कि भारत वाला हिस्सा है, ये सोने की चिड़िया है, यहाँ पर जो शासक हैं सब एक दूसरे के विरोधी हैं, सब एक दूसरे को काटने को फिरते हैं, इसका लाभ उठाकर मुझे अब इंडिया में ही बसना पड़ेगा, इंडिया में ही अपना शासन करना पड़ेगा। तो इसने अब इंडिया पर ध्यान देना शुरू कर दिया। अब इंडिया पर इसके प्रारंभिक आक्रमण क्या हुए वो देख लीजिए। इंडिया पर इसने प्रारंभिक पांच आक्रमण किए। जो पांचवा आक्रमण है वो ही पानीपत का पहला युद्ध है, वो इंपॉर्टेंट है, बाकी इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी मैं समय बता दे रहा हूँ आपको। 1519 ईस्वी में इसने बाजौर और भेरा वाला जो क्षेत्र जीता। फिर 1519 के आखिरी वर्षों में इसने पेशावर वाला क्षेत्र जीता। 1520 में पंजाब कोट के सियालकोट तक का इसने क्षेत्र जो है जीत लिया।
और 1524 में लाहौर सहित पंजाब का जो अधिकांश क्षेत्र है इसके कब्जे में आ गया। जो ही 1524 वाले 1524 वर्ष में लाहौर सहित पंजाब वाला इलाका इसके अधीन आया ना, तो भारत में जो बड़े बड़े शासक थे उनको इसकी जानकारी मिल गई और उनको ये उम्मीद जग गई कि भैया बाबर आ गया है, अब ये दिल्ली के जो सुल्तान इब्राहिम लोदी है इसको मार के भगा देगा और हम दिल्ली की गद्दी पर बैठ जाएंगे, क्योंकि जो बाबर है वो तैमूर का ही वंशज है और तैमूर की तरह ये भी लूटपाट करने ही आया होगा, साम्राज्य बसाने घर बसाने तो आया नहीं है, बस लूटपाट करने आया है। इसी चक्कर में कई बड़े बड़े शासकों ने बाबर को निमंत्रण दे दिया कि भैया आओ दिल्ली में हम आपकी हेल्प करेंगे, दिल्ली के शासक इब्राहिम लोदी को यहाँ से भगाओ और अपना जो लूटपाट करके लेके जाना है लेकर जाओ। और इसी चक्कर में 1526 में पानीपत का पहला युद्ध आप जानते ही हैं, लेकिन उससे पहले बता दूं, जैसे पंजाब के गवर्नर जो थे दौलत खां, जो इब्राहिम लोदी के द्वारा ही नियुक्त किए गए थे दौलत खां, और ये पंजाब के गवर्नर थे, इन्होंने भी निमंत्रण दिया था। इसके अलावा मेवाड़ के शासक राजपूत शासक राणा सांगा ने भी निमंत्रण दिया था। और इसी निमंत्रण के बदौलत 1526 में पानीपत का पहला युद्ध बाबर लड़ता है और इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच में ये युद्ध होता है। इस युद्ध में इब्राहिम लोदी की हत्या कर दी जाती है और दिल्ली सल्तनत को समाप्त करके मुग़ल वंश की स्थापना हो जाती है 1526 ईस्वी में। तो 1526 ईस्वी में जो युद्ध हुआ था ये सबसे महत्वपूर्ण पहला युद्ध है भारत में, ये आप मान सकते हैं। हालांकि ये है तो पांचवा युद्ध, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण पहला युद्ध यही है, ठीक। और ये जीतने के बाद कलंदर की उपाधि इसको मिली थी। कलंदर की उपाधि इस तरीके से मिली थी कि बाबर ने सोचा कि भैया मैं विदेश से आया हूँ, यहाँ के लोग कहीं बागी ना हो जाएं, तो पंद्रह छब्बीस का युद्ध जीतने के बाद इसने इसने जो चांदी के सिक्के थे ना, चांदी के टका, वो बंटवा दिए लोगों में। तो लोग खुश हो गए, लोगों ने इसको दयालु मानना शुरू कर दिया और कलंद कलंदर की उपाधि इसको मिली, ठीक है, कलंदर की उपाधि मिली। जो तुलगमा युद्ध पद्धति थी वो इस्तेमाल इसने यहाँ पर खूब की। तुलगमा युद्ध पद्धति का इस्तेमाल इसने किया जो इसने जीता था सरे पुल के युद्ध में। जो भी इसने एक्सपीरियंस हुआ था, इसकी इतनी बार हार हुई थी, एक्सपीरियंस हुआ था, उसका इसने पूरा एक्सपीरियंस यहाँ यूज़ किया। जब भी हार जीवन में होती है वो कहीं वेस्ट नहीं जाती है, आपको कुछ ना कुछ एक्सपीरियंस देकर ही जाती है। तो वही हुआ बाबर के साथ, और बाबर ने बहुत अच्छी सफलता यहाँ हासिल की। ये देख लीजिए, बाबर के द्वारा बसाया गया साम्राज्य ये है। ये ब्लू कलर, ये आप देख रहे हैं बैंगनी कलर में आपका जो ये साम्राज्य है, ये बाबर के द्वारा बसाया गया साम्राज्य बच्चों। इसके बाद जो बाकी साम्राज्य बसा हुआ है, आने वाले जो शासक हैं उनके द्वारा बसाया जाएगा, वो समय समय पर मैं आपको बताता रहूँगा। तो फिलहाल ये समय आप ये साम्राज्य देख लीजिए, ये बाबर के द्वारा बसाया हुआ है, ठीक। और दूसरा पंद्रह सत्ताईस में युद्ध होता है, खानवा का युद्ध। ये मेवाड़ के जो राजपूत शासक थे राणा सांगा, जिन्होंने निमंत्रण दिया था, उनके बीच और बाबर के बीच में होता है। बाबर भी इसमें भी जीत गया था और इसमें जिहाद का नारा दिया था बाबर ने और गाजी की उपाधि ग्रहण की थी। गाजी की उपाधि आप जानते होंगे, काफिरों का सर्वनाश करने वाला जो व्यक्ति होता है उसको गाजी की उपाधि दी जाती है। काफिर मतलब जो गैर इस्लामिक लोग होते हैं। इसके अलावा चंदेरी का युद्ध 1528 में चंदेरी मध्य प्रदेश में जगह पड़ती है और मेदिनी राय मालवा के शासक हैं। यहाँ पर मैप में आपको दिखाता हूँ मैं, ये पेन नहीं चल रहा क्यों? हाँ, ये मालवा के जो शासक थे मेदिनी राय और बाबर के बीच में ये युद्ध होता है, इसमें बाबर की जीत हो जाती है। फिर उसके बाद पंद्रह सौ उनतीस में बाबर के जीवन का आखिरी युद्ध घाघरा का युद्ध। इस युद्ध में बाबर की सेना एक तरफ, बंगाल और बिहार, बंगाल और बिहार की संयुक्त सेना एक तरफ, लेकिन इस युद्ध में भी बाबर की जीत हो जाती है। ये युद्ध थल में भी लड़ा गया था और जल में भी लड़ा गया था, घाघरा का युद्ध, इसमें भी बाबर की जीत हो जाती है। और 1530 ईस्वी में बाबर की मृत्यु हो जाती है बच्चों, 1530 ईस्वी में बाबर की मृत्यु हो जाती है और बाबर के द्वारा बसाया गया ये साम्राज्य था। अब बात आती है कि बाबर का मकबरा कहाँ है। बच्चों वर्तमान में तो बाबर का मकबरा काबुल में है, लेकिन जब इसकी मृत्यु हुई थी इसको दफनाया गया था भारत में ही, आगरा में इसको दफनाया गया था। लेकिन बाद में आ, कुछ वर्षों के बाद उसके अवशेष को वहाँ से हटाकर निकाल कर काबुल में ले जाया गया, वहाँ दफनाया गया, वहाँ पर इसका मकबरा है वर्तमान में। तो बाबर का मकबरा कहाँ पे है? कहाँ पे है? काबुल में है। अब बाबरनामा और तुजुके बाबरी, ये ऑटोबायोग्राफी है बाबर की, ये खुद बाबर ने लिखी हुई है, तुर्की भाषा में लिखी हुई है बच्चों, तुर्की भाषा में, ठीक है, तुर्की भाषा में। इसको फारसी भाषा में भी अनुवाद किया गया है। फारसी भाषा में जो अनुवाद किया गया है वो अब्दुल रहीम खाने खाना के द्वारा किया गया है। अब्दुल रहीम खाने खाना के द्वारा इसको फारसी भाषा में अनुवादित किया गया है।
और बाबर के द्वारा पानीपत में एक मस्जिद का निर्माण करवाया गया। ये तस्वीर देख रहे हैं, ये काबुली बाग मस्जिद है। अब मस्जिद का नाम आ ही गया है तो आपने बाबरी मस्जिद सुना होगा। बाबरी मस्जिद को एक मंदिर के ऊपर बनाया गया था और मंदिर को तोड़कर उसके ऊपर बनाया गया था और ये बनाया गया था मीर बाकी के द्वारा, जो बाबर का ही सेनापति था मीर बाकी। मीर बाकी के द्वारा बाबरी मस्जिद बनवाई गई थी। ठीक तो बच्चों ये है बाबर के बारे में इतनी जानकारी, ये इनफ है आपकी परीक्षा के लिए, जो परीक्षा आने वाली है ना उसके लिए ये इनफ है। इसके बाद बाबर के बाद बाबर का बेटा हुमायूं गद्दी पर बैठता है। उसका भी जीवन बहुत स्ट्रगल पूर्वक रहा है, उसके बारे में भी पढ़ेंगे। ठीक है, एक टाइम हुमायूं का ऐसा आया था कि उसने अपना मुग़ल साम्राज्य ही खो दिया था, लेकिन बाद में किस्मत अच्छी थी कि उसको मिल गया। बीच में शेरशाह सूरी आ गया था, उसने सूरी वंश की स्थापना कर दी थी, उसको यहाँ से भगा दिया था। वो सब कहानी हम आगे पढ़ेंगे। तो चलिए मैं आपको एक इंपॉर्टेंट चीज़ बता देता हूँ। shri education आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा, इसके class notes आपको बेहतरीन class notes मिल जाएंगे। ऐसे class notes आपको इतनी आसानी से नहीं मिलेंगे क्योंकि इतना मेहनत से पाँच छः साल की उसमें मेहनत है और इतनी सिंपल भाषा में एक एक चीज़ सिंपल भाषा में पढ़ाई गई है। अगर कोई वीडियो भी नहीं देखेंगे आप, कोई किताब भी नहीं पढ़ेंगे तो इतनी आसानी से आपको समझ में आ जाएगी। कोई किताबी भाषा नहीं है। shri education एप्लीकेशन पर पूरे जीएस के class notes अवेलेबल, आप ले लीजिए। और जीएस में अगर आपको अच्छा करना है तो जीएस फाउंडेशन बैच चल रहा है बच्चों shri education एप्लीकेशन पर, वो आप ज्वाइन कर लीजिए। जीएस में आप एक्सपर्ट हो जाएंगे, ये गारंटी है। तो चलिए हम आपसे मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक के लिए नमस्कार।